एक छोटी सी वेब सीरीज जो आपको पूरे टाइम बांध के रखने वाली है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूं Girlfriend Chor के बारे में, जिसे डायरेक्ट किया है गिरीश जोटवानी और इसके अंदर कास्ट है Mayur More, Shishir Sharma, Diksha Juneja, Sonali Sachdeva और बाकी अन्य कलाकार। इस सीरीज में टोटल पांच एपिसोड है और कुल टोटल इन पांच एपिसोड को अगर आप मिलाओ तो एक घंटा पैंतीस मिनट के करीब ये सीरीज बनती है। अगर आप कहानी की बात करें तो एक लड़का है आकाश, जिसे प्ले किया है मयूर ने, तो वो एक लड़की को पसंद करता है Neha को, और वो ये बात अपनी दिल की बात कह नहीं पाता है, एज यूजुअल कोई लड़का नहीं कह पाता। तो ये ना कहने की वजह से Neha को कोई और propose कर देता है जिसका नाम होता है Vishal, और फिर ये दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन जाते हैं। आकाश के माँ बाप को ये बात पता होती है कि आकाश जो है वो Neha को पसंद करता है और वो उसकी हेल्प करने के लिए तैयार हो जाते हैं। मतलब कमाल के पेरेंट्स हैं यार, एक लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को पाना चाहता है और इसमें उसके माँ बाप हेल्प कर रहे हैं। अगर हमारे माँ बाप को ऐसी बात पता चले तो ऐसा हाल होए।
पापा
कुत्ते साले।
पापा I am sorry.
साले कंजर।
पापा I am sorry. नहीं, I am sorry, I am sorry.
क्या मतलब, क्या समझ रखा तूने?
I am sorry पापा, I am पापा I am sorry, I am sorry.
Aakash और उसके माँ बाप आकाश की हेल्प करने के लिए तरह तरह के आइडिया निकालते हैं। तो वो उसकी बर्थडे पार्टी में जाते हैं Neha की, वहाँ पे एक Ritu नाम की एक लड़की और मिलती है जो Vishal को पसंद करती है। आकाश Neha को पसंद करता है और Neha और Vishal आपस में गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है।
ओके।
तो Ritu अब उनको अलग करना चाहती है, उधर Vishal भी इनको अलग करना चाहते हैं। इस वजह से Ritu और आकाश एक दूसरे के फ्रेंड बनते हैं ताकि इनको अलग कर सकें। रात के बारह बजे वो प्लानिंग कर रहे हैं कि कैसे इनको अलग रखें। तो अब Ritu और आकाश दोनों Neha और Vishal को अलग अलग करने में लगे हुए हैं। कुछ एक टाइम बीतता है, प्लानिंग करते हैं, लेकिन एक टाइम के बाद एज यूजुअल आपको पता ही होगा कि Ritu और आकाश में जो मुझे स्टार्टिंग में देखने भी लगा था कि यार अब ये Neha को भूलने वाला है क्योंकि बाद में Ritu से प्यार करने वाला है। तो ऐसा ही होता है, वो Ritu से प्यार कर बैठता है, लेकिन Ritu उससे प्यार नहीं करती। एट लास्ट में वो Neha और Vishal को अलग कर पाते हैं। Vishal कुछ टाइम बाद Ritu को propose कर देता है, <laughs> आकाश फिर रह जाता है उसको propose करने में,
औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर बहुत बेकार होता है।
और Ritu से हाँ भी कर देती है। यही होती है, झंड करके बैठे हैं लोंडे अपनी ज़िंदगी। मे भी इसका सेकंड सीजन आए तो सेकंड सीजन मैं ज़रूर देखना चाहूँगा कि अब वो क्या करने वाला है, कि क्या वो अब <laughs> Ritu और Vishal को अलग करने वाला है या ये यार और कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है। खैर ये सीरीज़ एक छोटी सी सीरीज़ थी, इसने बहुत हंसाया, एक जो काफ़ी टाइम से जो कचरा देखता आ रहा था, इस कचरे को रिलैक्स करने में इसने बहुत हेल्प करी। कुछ एक टाइम से इतनी घटिया घटिया सीरीज़ देख चुका था, एक हल्की फुल्की सीरीज़ चाहता था एक माइंड रिलैक्स करना, कुछ एक माइंड को डाइवर्ट करना, कुछ एक चीज़ें ऐसे देखने में तो इस सीरीज़ ने सच में बहुत हेल्प करी। एक पाँच एपिसोड की एक सीरीज़ है, डेढ़ घंटे की एक सीरीज़ है, तो ये आपको बहुत रिलैक्स करने वाली है। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा सेवन आउट ऑफ टेन स्टार। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।